नमस्कार दोस्तों, आज है 19January 2023 और आज के शिक्षा और रोजगार जगत की हर एक अपडेट कम समय में आपको विस्तार से बताएंगे। आयोग ने की भर्ती तो दो चरणों में अब आपको परीक्षा देनी होगी। जी हाँ, एलटी ग्रेड shikshak Bharti को लेकर असमंजस की स्थिति आयोग पर अभी भी बनी हुई है। पिछले एक सालों से भर्ती आ रही है, आ रही है, लेकिन आज तक विज्ञापन नहीं जारी हुआ। लगातार असमंजस की स्थिति है। अर्हता विवाद को लेकर, परीक्षा को लेकर बहुत सारी स्थितियां सही नहीं। और आज की जो अपडेट है, एलटी ग्रेड shikshak Bharti इस बार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी कराएगा या दो चीजें हैं, नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के जिम्मे यह भर्ती आएगी, यह अभी स्पष्ट नहीं हो पा रहा। अब समकक्ष अर्हता को छोड़कर, अन्य विवादों को छोड़कर अब दो नए विवाद आ गए हैं कि अब आयोग परीक्षा कराएगा कि नया शिक्षा आयोग परीक्षा कराएगा। अगर यूपी पीएससी ये भर्ती कराता है तो इस बार अभ्यर्थियों को दो चरणों में परीक्षा देनी होगी क्योंकि बदलाव किए गए। और अगर आयोग के पल्ले यह भर्ती आती है तो आपको एक ही परीक्षा देनी पड़ेगी। तो आयोग बनने में तो अभी कम से कम आपको ये साल समाप्त हो जाएगा, तो इस साल के बाद ही भर्ती आएगी अगर आयोग के भरोसे ये भर्ती रही तो, ठीक है। क्योंकि पिछली जो भर्ती रही वो 2018 में हुई थी, 15 विषयों के लिए 10,768, जो कि एक परीक्षा के, एक परीक्षा के आयोजन के बाद पूर्ण हुई थी, बहुत कैसे तैसे ही वो पूर्ण हो पाई थी। लेकिन अब नई भर्ती के लिए छात्र बहुत लंबे समय से प्रतीक्षा कर रहे हैं और आयोग को जो अधियाचन है वो लगभग 6000 पदों पर है। जी हाँ, यहाँ पर मिनिमम 6000 पदों पर भर्ती आने के चांसेस हैं। और 2023 के कैलेंडर में एलटी ग्रेड shikshak Bharti को शामिल नहीं किया गया। इसका मतलब है कि आयोग एलटी ग्रेड shikshak Bharti को जो विज्ञापन है वो निकालने से बिल्कुल भी दूर है, निकालने वाला नहीं है, इसीलिए असमंजस की स्थिति बनी हुई है। अब यही चीज़ें हैं, देखिए नई प्राथमिक shikshak Bharti में वही चीज़ें हैं कि अब जो नया आयोग आ रहा है, नया गठन हो रहा है नए शिक्षा आयोग को, ऐसी जानकारी है कि फरवरी में जो कैबिनेट बैठक है उसके बाद जो मार्च तक लगभग इस पर अंतिम मोहर लग जाएगी और ये साल के लास्ट तक जो है आ जाएगा। और इसके आने के बाद जो इसका समकक्ष अर्हता का विवाद है, सभी चीज़ें हैं वो क्लियर होंगी और उसके बाद ही आपको नया विज्ञापन देखने को मिल सकता है, ऐसी जानकारी है, ठीक है। क्योंकि अब ये आयोग ही भर्ती करवाएगा, ऐसी बहुत सारी भर्ती अभी टीजीटी पीजीटी में भी यही मामला कल देखने को मिला है कि चयन बोर्ड के अंडर में कुछ भी नहीं है। अब जो भी होगा वो सरकार के अंडर में है, आयोग जो आएगा उसके अंडर में। हम ना तो परीक्षा तारीखें ऐलान कर सकते हैं और ना तो हम इनमें पदों की संख्या बढ़ाने के लिए अधियाचन के लिए पोर्टल खोल सकते हैं। अभी देखिए तुरंत अपडेट आ गई है, आप देख रहे हैं कि यहाँ पर टीजीटी पीजीटी 2022 में सीट वृद्धि को लेकर पूर्व मंत्री से भी छात्र मिले। इन्होंने और लगभग पंद्रह दिनों से क्रमिक अनशन कर रहे हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं केवल यहाँ पर छात्रों का आश्वासन मिल गया है, धरने स्थल से वह हट गए। सिद्धार्थनाथ जी ने आश्वासन दे दिया है कि हम सीट वृद्धि करवाएंगे, परीक्षा तारीखों का जल्द ऐलान करेंगे। और उन्होंने ये भी कहा है कि छात्रों को महानिदेशक शिक्षा से वार्ता कर मिलने का समय भी दिलवा दिया है। ठीक है, तो वार्ता कई बार हो चुकी है, कोई कठोर आश्वासन देखने को नहीं मिला है, बस कार्रवाई होगी। ऐसे चेयरमैन के तरफ से और यहाँ पर जो चयन बोर्ड अध्यक्ष है उनकी तरफ से बहुत सारे आश्वासन मिल चुके हैं, लेकिन उस पर कोई भी चीज़ें देखने को नहीं मिली हैं। फिलहाल अब एक नया आश्वासन है मंत्री जी के माध्यम से, क्या इस पर अपडेट होती है, जो भी अपडेट होगी हम आप तक जरूर पहुंचा देंगे। देखिए, एक मामला यहाँ पर और फंसा हुआ है, अर्हता का ही विवाद है। अब इसके लिए विशेष अपील करने जा रहा है उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग। जी हाँ, विधिक राय के आधार पर यूपीएचईएससी की बैठक में अब निर्णय लिया जाएगा। असिस्टेंट प्रोफेसर बीएड के तिरानवे पदों पर भर्ती होनी है, लेकिन अर्हता विवाद को लेकर मामला फंसा हुआ है, क्लियर नहीं हो रहा है, इसीलिए अब यहाँ पर विशेष अपील की जाएगी। वहाँ से जो न्यायिक आदेश होंगे उसके आधार पर एक बैठक ली जाएगी, उस बैठक पर विचार किया जाएगा, उसके बाद ही अब इस भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाएगा। इन तिरानवे पदों पर बीएड छात्रों को असिस्टेंट प्रोफेसर बनाया जाएगा। अभी पिछले सप्ताह प्रयागराज की तरफ से रोडवेज की में वैकेंसी आई थी, आपको मैंने बताया था, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, जब आवेदन की बारी आई, चार पाँच दिन का समय दिया गया तो साइट पूरी तरह से ध्वस्त हो गई और वही कारण रहा कि अब रोडवेज परिचालक भर्ती के लिए फिर से यहाँ पर विज्ञापन जारी होगा, इसी महीने जारी हो सकता है। लिंक न खुलने का मुद्दा था, छात्र काफ़ी ज़्यादा प्रदर्शन किए, विरोध किए, तो इसीलिए अब दोबारा से यहाँ पर विज्ञापन आएगा, दोबारा से फिर से लिंक खोला जाएगा, दोबारा से आपको आवेदन करना होगा, नए सिरे से सभी कुछ करना है, ठीक है। अब ये नए सिरे से आपको करना होगा, तो इस बार विशेष ध्यान दीजिएगा, जैसे ही यहाँ पर जो लिंक ओपन हो, ठीक है, तो तुरंत यहाँ पर आप आवेदन उसी दिन एक दो दिन में कर लीजिएगा। कुल दो सौ पैंसठ परिचालकों की यहाँ पर भर्ती होनी है प्रयागराज में, तो अच्छा मौका है। जो छात्रों को नहीं पता था उनको भी पता चल गया होगा, कुछ छूट गए होंगे, तो अब इस बार आप जरूर आवेदन कर लीजिएगा। सीटेट 2022 में जो पेपर आउट कराने वाले कुछ कोचिंग संचालक थे, ठीक है, उन सभी को यहाँ पर गिरफ्तार किया गया। लखनऊ से अपडेट है, मोबाइल से प्रश्न पत्र बरामद किया गया, जेल यहाँ पर भेज दिया गया। मेरठ में दो की गिरफ्तारी हुई है, उसके बाद लखनऊ में कार्रवाई हुई है। ढाई ढाई लाख रुपए में ये प्रश्न पत्र बेचे गए थे। अमित सिंह हैं, ये कोचिंग संचालक हैं, ठीक है, इनको यहाँ पर गिरफ्तार कर लिया गया है। जूनियर इंजीनियर भर्ती परीक्षा में बीस हजार एक सौ अड़तीस अभ्यर्थी यहाँ पर सफल हुए। जी हाँ, एसएससी ने चौदह से सोलह नवंबर तक हुई थी ऑनलाइन परीक्षा। अब लिखित परीक्षा की बात करें तो छब्बीस फरवरी को कराई जा सकती है।
और इसके साथ यहाँ पर बहुत सारे छात्रों ने लगभग बारह सौ तीन दिन में बारह सौ बानवे जो इसमें ये दौड़ को लेकर है एनटीपीसी रेलवे की तरफ से अपडेट है, ये तो छात्र यहाँ पर उपस्थित नहीं हो रहे हैं क्योंकि लगातार यहाँ जो फिजिकल का कार्यक्रम है रेलवे में वो यहाँ पर चल रहा है। वहीं पर प्रधानमंत्री सत्रह हजार युवाओं को कल नियुक्ति पत्र देंगे। जी हाँ, नई दिल्ली से अपडेट है। दस लाख युवाओं को सरकारी नौकरी जो है देने का लक्ष्य है और इसी क्रम में 20 जनवरी को तीसरा यहाँ पर नियुक्ति पत्र दिवस है, जिसमें इकहत्तर हजार युवाओं को नौकरी दी जाएगी। देश भर में दस लाख लोगों को नौकरी देने का लक्ष्य रखा गया था। तो ये तीसरा चरण है। इससे पहले भी लगभग सत्तर हजार के आसपास नौकरियां दी गई थी, उससे पहले भी यही था। इस बार इकहत्तर हजार छात्रों को नौकरी के लिए नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, जो कि विभिन्न विभागों से संबंधित रहेगा और ये लाइव रहेगा, सभी लोग इसको देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये कल चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। यूपी बोर्ड के जो भी छात्र हैं, जो दसवीं की परीक्षा में बैठने वाले हैं, बारहवीं की परीक्षा में बैठने वाले हैं, वो विशेष ध्यान दें, क्योंकि इस बार ओएमआर सीट पर जरा सी गलती आपको भारी पड़ सकती है। क्योंकि अगर आपने थोड़ी सी भी गलती की तो आपके बीस नंबर सीधे काट लीजिएगा। अगर ओएमआर भरने में आपने ऊपर नाम में, रोल नंबर में कुछ भी गलती की तो सीधे आपके बीस अंक यहाँ पर काट लिए जाएंगे। साफ तौर पर इसके लिए आदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है। उनहत्तर हजार shikshak Bharti मामले में एक और विवाद है। बताया जा रहा है कि बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस जो भर्ती हुई थी, ठीक है, उसमें चयनितों को छः महीने का ब्रिज कोर्स कराया गया था, लेकिन उनहत्तर हजार में जो बीएड छात्रों का सिलेक्शन लिया गया उनको आज तक ब्रिज कोर्स नहीं कराया गया। यही कारण है कि बाल मन की दशा को पढ़े बिना ही हजारों शिक्षक जो है वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं। डेडलाइन पूरी बीत गई, लेकिन शिक्षकों को अनिवार्य प्रशिक्षण आज तक सरकार ने नहीं करवाया। हाईकोर्ट ने इसके लिए आदेश भी दिया था, लेकिन उस आदेश को किसी भी स्तर से नहीं माना गया और आज भी बीएड के छात्र बिना ब्रिज कोर्स से के उनहत्तर हजार shikshak Bharti के तहत शिक्षक के रूप में अपने विद्यालयों में पठन पाठन का कार्य कर रहे हैं। सरकारी नौकरी को लेकर अपडेट है। अब राज्यपाल सचिवालय अलग से यहाँ पर भर्तियां करेगा। जी हाँ, समीक्षा अधिकारी समेत इन पदों पर भर्तियां अब आपको अलग से देखने को मिलेंगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत सारी वैकेंसियां होती हैं सचिवालय में, जहां पर आप देखेंगे समूह गा के समूह का के समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी लेखा, सहायक समीक्षा अधिकारी लेखा, निजी सचिव, प्रोग्रामर, इस सब सभी पद है जो, ठीक है, इनको अब अलग से यहाँ पर किया जाएगा। अभी तक ऐसे वैसे हो जाता था, विभाग को दे दिए जाते थे, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं, एकदम राज्यपाल अलग की तरफ से ये वैकेंसियाँ की जाएंगी, ताकि इसमें अब कोई भी गड़बड़ी देखने को आपको नहीं मिलेगी, सुचारू रूप से कोई जुगाड़ देखने को नहीं मिलेगा। जो सही कैंडिडेट होंगे वही यहाँ पर अब सेलेक्ट हो पाएंगे। अब नई नियमावली यहाँ पर बनाई गई है, ठीक है। अभी तक पुरानी नियमावली के अनुसार भर्तियाँ होती थी, लेकिन अब बदलाव किया गया है। तो ये आज कुछ की सबसे महत्वपूर्ण अपडेट थी। अगर आपको पसंद आई हो और ऐसी ही अपडेट आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा।